Animal movie का ट्रेलर जब से आया है पूरा माहौल बन गया है कि भाई फिल्म बवाल है। डायरेक्टर ने पहले ही कह दिया था कि ये अब तक की सबसे वायलेंट फिल्म है, यानी कि हिंसक फिल्म जिसमें खूब सारा खून खराबा होगा। बॉबी देओल का आखिरी सीन ट्रेलर में धमाल मचाता है, लेकिन बॉबी देओल के नाम पर जनता को बेवकूफ़ बनाया गया है। कैसे वो आप लोगों को आगे वीडियो में बताते हैं। अगर फिल्म की कहानी की बात करें तो ये कहानी है रणबीर कपूर की, जो अपने पापा अनिल कपूर से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन पापा रणबीर कपूर से उतना प्यार नहीं करते हैं। पापा पर हमला हो जाता है और फिर रणबीर कपूर की ज़िंदगी का मकसद हो जाता है उस कातिल को ढूंढना, और इसी मकसद पर ये फिल्म चलती है। कहानी सिंपल लग रही होगी, लेकिन इसमें बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न आते हैं और ये देखने के लिए आपको थिएटर में जाना होगा। आपको बता दें कि यह एक मसाला इंटरटेनर फिल्म है जिसमें खूब सारे सीटी और ताली वाले सीन हैं, काफ़ी सारे मास इंटरटेनिंग सीन हैं। शुरुआत थोड़ी सी स्लो लगती है, लेकिन फिर फिल्म पेस पकड़ती है और फर्स्ट हाफ में एक के बाद एक कमाल के सीन आते हैं। ज़्यादातर के पीछे लॉजिक नहीं होगा और ऐसी फिल्मों में लॉजिक ढूंढना भी नहीं चाहिए, लेकिन मज़ा आता है और खूब मज़ा आता है। सेकेंड हाफ में फिल्म थोड़ी सी स्लो हो जाती है, लेकिन फिर बॉबी देओल की एंट्री से फिर से मज़ा आता है। फिल्म में कुछ ज़्यादा ही खून खराबा दिखाया गया है और कई जगह आपको लगता है कि इसे थोड़ा सा कम किया जा सकता था। बॉबी देओल के नाम पर फिल्म को खूब प्रमोट किया गया है, लेकिन बॉबी देओल का फिल्म में उतना रोल है ही नहीं, लेकिन तब भी वो जब भी आते हैं छा जाते हैं। फिल्म में फैमिली वाले एंगल को बड़े ही इमोशनल तरीके से इस्तेमाल किया गया है और इससे आप फिल्म से और ज़्यादा कनेक्ट कर पाते हैं। हालांकि कुछ ऐसे डायलॉग हैं जो महिलाओं को लेकर आपत्तिजनक है और उस पर बवाल भी हो सकता है, लेकिन फिल्म मेकर अक्सर सिनेमैटिक लिबर्टी के नाम पर ऐसा कर जाते हैं। रणबीर कपूर फिल्म में पापा पापा करते रहते हैं और फिल्म खत्म होते होते ये साबित कर देते हैं कि एक्टिंग में वो बॉलीवुड के नए पापा हैं। रणबीर कपूर ने कमाल के काम किए हैं, बॉबी देओल ने भी कमाल के काम किए हैं, लेकिन उनके सीन कम हैं और काफ़ी कम है। वो इंटरवल के बाद आते हैं और फिल्म ख़त्म होने से पहले ही चले जाते हैं। ये तो धोखा हुआ ना, लेकिन उनका काम ज़बरदस्त है। रश्मिका मंदाना के किरदार को लेकर लग रहा था कि उनका ऐसी फिल्मों में क्या ही काम होगा, लेकिन रश्मिका मंदाना ने भी काफ़ी अच्छे से काम किए हैं। उनके अलावा बाकी किरदारों ने भी अच्छे से काम किए हैं। तो आप लोग comment करके बताइए कि आप लोग एनिमल मूवी को देखें या फिर नहीं देखें।
और अगर देखें तो आप लोगों को एनिमल मूवी कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिएगा और हमसे जुड़े रहने के लिए इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।